क्या अलीगड में हुआ है भारत का सबसे बड़ा जॉब फ्रोड जी हां मैं बात कर रहा हूँ अलीगड उत्तर पिदेश की अलीगड उत्तर पिदेश के कुछ लोगों ने मिलकर क्या किया है अभी जो है लगबग 50,000 लोगों को जॉब लगवाने के नाम पर ठगी की है और इसको जो है सबसे बड़ा इंडिया का जॉब फ्रोड बताये जा रहा है मैं अपू शर्मा आपके लिए लाया हूँ बहुती इंट्रस्टिंग इशू और आज के सेसन में डिसकर्शन करने वाले हैं इंडिया जो हुआ है हमारे अलीगड उत्तर पिदेश में जफर अली 25 साल का एक युवा अलीगड सिविल लाइन्स का रहने वाला जिसने जो है बीटेक करके अपनी इंजिनिरिंग को पूरा किया है उस व्यक्ति ने सिर्फ और सिर्फ कोविड के दौरान एक वेबसाइट को बनाता है और वेबसाइट बनाने के बाद जो है अपनी लोगों को टार्गेट करता है अधर-अधर स्टेट्स के जो युवा नौक्रियां ढूंड रहे होते हैं और उनसे जो है जौब लगवाने के नाम पर ट्रेनिंग प्रोग्राम के नाम के इंटर्व्यू स्ट्यूल के नाम पर बहुत सारे पैसे लिये हैं रजिस्ट्रेशन आज इस जो है important issue को हम discuss करने वाले हैं उससे पहले अगर अभी तक आप मुझसे मेरे telegram या instagram पर नहीं join हुए हैं तो मुझसे आप join हो सकते हैं और अपने suggestion दे सकते हैं कि किस-किस respect में और कौन-कौन से topics पे आप वीडियो देखना चाते हैं और जो भी बच्चे त्यारी कर हैं अधर-अधर judiciary के states की वो मुझसे कोई भी अगर उनको doubt आ रहा है किसी भी respect में किस state को किस तरीके से approach करना है मुझसे यहां पर connect हो सकते हैं और अपने doubts को मेरे साथ discuss कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का session इसको जो है सबसे बड़ा इंडिया का job fraud इसलिए बता गया है जफर अली नामक व्यक्ति जो 25 साल का वह सीनिस अलीगड का रहने वाला है और बाइब जो है इन्गियर है इनवे क्या किया इन्गोने जो है चार लोगोंने मिलकर्विशार लिए यह जो ए जो है टीन भाईओ आप कर एक kindness कर आए जिसका नाम रखा गया government जो है स्कीम के ऊपर ठीक इन्होंने टार्गेट किया है गुजरात करनाटक और आंद्पिदेश वेस्ट वंगाल और उडिसा के स्टूडेंट्स को ठीक लगभग जो है पांच स्टेट के स्टूडेंट्स को और जो है जॉब ढूनने वाले युवाओं व्यक्तियों को इन्ह अकुबग 6,000 उडिसा के जो है यूथ को इन्होंने जब उनसे फ्रॉड कर दिया और उनको कुछ भी प्रोवाइड नहीं किया उनसे पैसे ले लिए तब जो है इसकी कंप्लेंट उडिसा में बहुत जगे सुनने को मिली तो ऐसे केसिस में जो हमारा EOW है ठीक जो EOW है उसक पता करने के लिए क्या किया गया इन सब चीजों को पता करने के लिए उसको जो है जौब लगवाने के लिए इंटरव्यू कराने के लिए जो भी चीज़ें हैं सारी की सारी चीज़ें इनको बताई गई इंजीनियर होने के नाते इनने ऐसा सिस्टम बना रखा था जिससे क ये कभी पकड़े नहीं जाएं या फिर पुलिस इनको पता था कि पुलिस और जो है एजनसियां कैसे काम करती हैं और किस तरीके से इनको उनसे बच के रहना हैं इस वएसे ये जो है नॉर्मल कॉल्स का इस्तमाल नहीं किया करते थे वीडियो वाट्सेप कॉल के थूरू ये जो है क्या कहते हैं सारी अपनी जो है नेगोसियेशन और बातें किया करते थे उन लोगों से जो जॉब ढूनना चाहते थे लगबग एक हजार जो है फेक आईडी पर लिए हुए सिम काट्स इनके पास से बरामद हुए हैं और इनके पास से लगबग 530 क्या कहते हैं मुव मदद करते थे इस फ्रॉड को करने में मदद करते थे इन लोगों को 15,000 रुपे महिने जो है तनखा भी दी जाती थी और यह जो है लोकेशन बताई जा रही है जमालपुर अलिगड के लोगों इसमें काम करते थे और जमालपुर इसकी कंपनी का जो है क्या है जो है ऑफिस बना हुआ था मूविंग हैड यह जो है चार भाई बताए आ रहे हैं मैंने आपको बताया जफर अली ठीक जफर अली ठीक जफर अली के अलावा उसके तीन कजन ब्रदर्स जो कि वो भी इंजीनियर थे उन्होंने यह चीज को इस फ्रॉड को करने का पूरा का पूरा क्या क ठीक इसने जो है वेब साइट किस तरीके से बना रखी थी जीवन स्वास्थ सुरक्षा योजना www.zzzsy.in दूसरा इसने बना रखा www.bjsrl.in भारतिय जन्द स्वास्थ सुरक्षा योजना तीसरी जो है इन्होंने डिजाइन कर रखी थी www.gsmsss.in ठीक ग्रामीन समाज मान स्वास्थ सिवा ठीक तो इस तरीके से इन्होंने जो है गवर्मेंट के नेम को यूज करके जिससे कि यह जो है लोगों का confidence ले सके ठीक तो इस तरीके से यह जो है वेब साइट को डिजाइन कर रखा था जिससे क्या गयते है गवर्मेंट की स्कीम के थुरू यह जो है लोड़ सकता है जो job ढूंड रहा होता है और उसके बाद जो है जिस तरह की आपको job चाहिए उस तरह का इनका 70,000 रुपे तक के अलग-अलग packages हुआ करते थे ठीक इसमें जो है अभी क्या हुआ है और ये जो है local newspaper में भी क्या कहते है advertisement दिया करते थे जिससे कि क्या कर सके जिससे कि ये जो लोगों को क्या कहते हैं लोगों का trust जो है ले सके और उनकी cutting उनके पास भेजा करते थे जिससे कि लोग जो है इनके उपर यकीन कर सके कि हाँ ये लोग सच में job लगवा रहे हैं और बिलकुल सही manner से लगवा रहे हैं ठी payments बंगाने के लिए और इस यह जो है इस payment को withdraw करने के लिए किसके जंधन केंद्र की ठीक जंधन केंद्र को 10% दिया करते थे और जंधन केंद्र से स्कैन करके इन account से पैसा जो है निकाला करते थे तो पूरी planning इस तरीके से की गई है कि इनको जो है कभी भी पकड़ा नहीं जा सके फेक account यूज किए गए है ठीक WhatsApp के थुरू जिसका कोई call recording data नहीं होता है उसके थुरू यह जो है लोगों को approach करते थे लगवग जो है लगवग करने के लिए ठीक और आज की इस digital यूग में आपको पता है true caller और other apps हैं जिसमें आपको पता लग जाता है कि किसके number से call आ रहा है उसका name और अगर आप premium customer है तो आपको ये भी पता लगता है कि उस वो उसकी location क्या है ठीक तो ऐसे cases में इन्होंने क्या कर रखा था जो भी य ऐसे name दे रखे थे जो government scheme से जो है related थे जो true caller पर government scheme के नाम से सो करते थे ठीक तो इस तरीके से इन्होंने क्या किया इस तरीके से इन्होंने पूरे scam को क्या किया है पूरे scam को अंजाम दिया है और EOW के according माने तो ये इंडिया का जो है सबसे बड़ा job fraud है अब कि digitally जैसे हम आ व्यक्ति आपसे कहता है कि मैं आपकी job लगवा देता हूं आप मुझे इतना payment कर दीजिए या फिर मैं आप जो है बेरोजगार है मैं आपको जो है और अच्छी employment दिला देता हूं उसके लिए आपके कुछ फैसे लगेंगे तो किस तरीके से आप job fraud को पता कर सकते हैं आप कर सकते हैं कि अगर कोई भी इंसान आपसे job लगवाने के बहाने क्या कर रहा है पैसे की demand कर रहा है तो आप यह सोच लीजिए कि आज हमारे चाहें वो private corporate sector हो चाहें वो हमारा जो है government sector हो अगर कोई व्यक्ति आपसे पैसे की demand करके कह रहा है कि वो job लगवा देगा तो वो आ आपके साथ fraud ही कर रहा है ऐसा कोई criteria नहीं है कि जो है कोई भी company या फिर कोई भी सरकारी विवाग जो है पैसे लेकर job देता है दूसरा using the fake website and different mail IDs दूसरा क्या अगर कोई भी company ऐसी है जो के आपको लगता है कि fake और दूसरे क्या कहते हैं names पर register की हुई है और वो जो है उस च website को develop किया था या फिर जो भी अगर कोई company होती है और उसका क्या होता है official mail address होता है और सारी communication सारी जो है क्या कहते है details सारे mail जो है company के official website से किये जाते हैं अगर आपके साथ कोई ऐसा नहीं कर रहा है आपको जो है other और personal mail से कोई भी appointment letter भेज रहा है या फिर interview scheduling का mail भेज रहा ह तीसरा qualification और experience भी बहुत ज्यादा important हो जाता है job fraud के cases में qualification आपकी है माल लीजे graduation ठीक और कोई व्यक्ति आपसे कह रहा है कि वो जो है आपको उस post के लिए eligible करा देगा जिसकी क्या कहते है eligibility criteria ही post graduation है तो ऐसे cases में ऐसा जहां पर post graduation का eligibility criteria रखा गया है तो उसके लिए graduates कभी eligible नह play करती है कि आपके साथ कहीं job fraud तो नहीं हो रहा तो कोई भी व्यक्ति अगर आपसे ऐसा fake promise कर रहा है कि आप अगर graduate है तो वो आपको post graduation वाली नौकरी के लिए eligible करा रहा है तो ये आपके साथ job fraud हो रहा है ठीक बात होती है experience की माल लीजिए आपके पास एक या दो साल का experience है और किसी company में आपकी 50,000 रुपे salary है ठीक और कोई व्यक्ति आपसे कह रहा है कि मैं आपकी इस तिने ही experience पे डेड़ लाख रुपे salary करा देता हूं आप जो है switch कर लीजिए या फिर अपनी job को change कर लीजिए तो आप जो है बिलकुल aware हो जाए ऐसा अमूमन तोर पर नहीं होत है ठीक यह जो है आपके साथ एक fraud ही किया जा रहा है यहां पर क्या कहते हैं दाल में कुछ काला है ठीक उसके बाद getting offer letter within one or two days देखे जितने भी corporate office है या फिर जितनी भी अधर अधर प्राइवेट कंपनिया है उनका एक mechanism होता है पहले जो है आप वहां पर apply करते हैं अगर आ से आपको HR के थुरू call करके बुलाया जाता है या फिर आपका interview schedule किया जाता है उसके बाद जो है आपके 2-3 rounds होते हैं 2-3 rounds अगर आप qualify करते हैं उसके बाद क्या होता है उसके बाद जो है आपको proper channel के थुरू negotiation करके official mail address से जो है क्या कहते है offer letter भेजा जाता है और यह सब ची interview schedule करा के आपका appointment letter भिजबा दूँगा आपकी job लगवा दूँगा तो वो आपके साथ क्या कर रहा है वो आपके साथ fraud कर रहा है तो यही सारे तरीके होते हैं job fraud को जो है जानने के ठीक ऐसे ही interesting videos लेकर मैं आपके लिए आता रहूँगा तो आज के session में हमने discuss किया है भारत क सबसे बड़ा job fraud के बारे में मिलते हैं next video में thank you